बागे रजी तप्स तली कंगोतिक दाम और कल सुबह अगर हमत हुई तो कल सुबह दुपती दरूर लगाएंगे यहां बर्फ भी गर सकती है गंगा महिया के दर्शन के बाद हम निकल पड़े हैं कंगोत्री नेशनल पार्क लगा तो नहीं था कि मैं सीड़े चड़ जो आशरे में वो कुछ दिनों में खुल जाएगा चार-पाँच दिनों में बट ट्यारेच है वो खुलेगा तीन तारीक के बाद ही तो हमने वाक्सी के टिकट कटा ली और जो सफर है जिन्दगी का जीवन का वो खतम हो पकता है क्योंकि हम ड्रोन ने उड़ा सकते जा चुका है कि हमें जीओ में अपने स्विम को स्थान तारित्म करवा लेना चाहिए तो मित्रों गंगोतरी में हो रही है बारिश फाइनली हम लोग पहुंच गया गंगोतरी और आभी हम जा रहे हैं गंगोतरी जी के में टेंपल में कि अव्सान है कि एडिया लेजया है कि एड़ बागे रजी तप्ट तली अंगोतिक दाम, I think शायद यही वो जगा है जहां बागे अथी जी ने पूरी तपस्तिया की होगी किसी ने दजद सुर्वा की नोट फेके हुए, लगबग साड़े 500 किलो मिटर खीचने के बाद हम पहुंचते हैं गंगोतिरी दाम और यहां आकर पता चलता है कि जो बुझवासा का टी आर्सी है और आश्रम है वो बंद है तो हमारा गोव्मुक ट्रेक का जो प्लैन था वो तो तरहाशाही हो चुका है लेकिन कोई नहीं और आप हमारे ठीक पीछे देख सकते हैं गंगोतिरी माता का मंदिर फिलाल तो माता यहां नहीं है वो मुकबा महां पे शिफ्ट किया हुआ है और जैसे ही कपड़ फुलेंगे उनको दुबारा से यहां लिया आया जाए जाएगा हो मैंakis किफिर फिल्परो कोईवा जान काुए हुआ है कि छाहई हमआए जाएगे हमां पारे याथ동ो Hammer तो अहली है तो जो सोच किया थे कि थोड़ा पनाएंगे लेकिन पानी का टेंपरिचर बहुत दाधा थंदर है तो वो स्कीप पिरेंगे कल सुबह आएंगे और कल सुबह अगर हिमत हुई तो कल सुबह दुपती दरूर लगाएंगे और फिर से वहां काले-काले बादा ला रहे हैं बारि बारिश होती है तो अगर लोकलाइट्स भोल रहे हैं कि शायद यहां बर्फ भी गिर सकती है थोड़ी बहुत बर्फ गिरेगी तो अच्छा रहेगा लेकिन अगर जादा बर्फ गिर गई तो वालत टाइट हो जाएगी क्योंकि रास्ता आप देखी चुके है कि आने का कैस है और वही रास्ता में जाने के लिए चाहिए गंगा महिया के दर्शन के बाद हम निकल पड़े हैं नैशनल पार्क जाप आते हैं कि नहीं कि क्योंकि रास्ता मुझे थोड़ा गड़बर गड़बर लग रहा है कि वाला कि अगर वह उपर वाली सीड़ी हैं में ना गाइस जहां से खंटी जी आ रही हैं तो हम शायद नहीं जाएंगे हम वापिस सुरच कुंटे निकल लेंगे और होटल में जाके आराम करेंगे अज तो बोलो जय गंगा महिया की कि लगा तो नहीं था कि मैं सीड़े चड़ बाऊंगा लेकिन आखिरकार मैंने सीड़े चड़ दी और हम आगे थोड़ा प्लेन एरिया में तो यह ट्रैक तो मैं इजली कर सकता हूं तो एटलिस्ट जो हमारे चेक पोस्ट है वहां तक तो मैं चला ही जाओंगा और बात करेंगे उससे थोड़ा कि पर्मीशन का क्या होता है शू क्या सिस्टम है लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि गोम मक्तब जाने सकते क्योंकि मुझवासा बंद है बंद इन देसेंस जो ट्यारेच है और जो आश्रम है वह फिलाल बंद है तो वह पॉसिबल हो नहीं का आएगा क्योंकि एक दिन में मैं कवर कर नहीं पाऊँ हूँ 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 है तो भही देख लो कैसा कैसा रास्ता है तो फाइनली हमा लोग था खार के आके गंकोत्री नेशनल पार्क अब भी सेसी टीवी केमरी के निकलानी में हैं हमारे को छोड़के अंदर नहीं देरेगे आश्रम में और ओफिस के लोगों से पते चला कि भाई अभी तो सब कुछ बंद है तो हमने वाप सी किटिका ठटा ली और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अब गौमुक ना होके हम जाएंगे परदंगली और नानवेली आइधिक तो अभी अब यहां से वापस जा र रहा है आज का स्टे और एक चीज़ और इसकी अगर आश्रम और जो टी आरेच है वो अब तक फुला नहीं है तो जिसकी वचे जाना बहुत ही मुश्किल है आपको कोई ना कोई ट्रैकिंग वाली कंपनी करनी पड़ेगी जो प्रेंट्स भीचवाएगी और वो काफी है मैं सजेस्ट करूँगा कि वो थोड़ा जब मंदर के कपाट खुल जाए तब ही आए तब ही थोड़ा तस्ता पड़ेगा उनको और ती आरेच और जो आश्रम में वो खुल जाएगा गेटवे के पास जो मांधिजी है इन्होंने बता है कि जो आश्रम में वो कुछ दिन बात आप आएंगे तो जो जो बोजवासा और चीरवासा में जो आश्रम है वो आपको खुले हुए मिल जाएंगे और आप इसली ट्रैक कर सकते हैं अधरवाइस थोड़ा चांते हैं कि आप ट्रैक ना कर पाएं आपको विर ट्रैकिंग कंपनी हायर करने पड़ेगी मैंने कई लोगों की वीडियो देखी लेकिन उसमें एक बहुत ही मेजर चीज़ उनने मिसकी कि वो किस टाइम जा रहे हैं कहीं वीडियो में लिंक नहीं था तो मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूँ कि आज यह जो मैं ट्रैक के लिए प्लैन किया था और मैंने सोचा यह जो जानकारी मैंने गठा कि वो किस डेट की है और जो सही डेट होगी ट्रैकिंग की वो क्या हो सकती है ताकि जिसको करना है तो वह आराम से आके कर सकता है कि कुछ भाई लोग तो उपर ही रुख गए जो महांती जी का आश्रम था वहां पर लेकिन हमने अपना होटल नीचे बुक कर दिया है तो हम तो भाई नीचे ही जाएंगे कि हमें नीचे जाना पड़ेगा अधरवाइस अगर हमें पता होता पहले से तो शायद हम भी यहीं रुखते क्योंकि एक रिमोट आश्रम में रुखने का आनंदी कुछ और होता है और आप देख रहेंगे कि मैं नीचे जादा देख रहा हूं और उपर कम तो रास्ता अच्छ और आश्रम ईगराते हैं यह दोनों में सो कोई भी एक खुल जाता है तो आपको परमिशन इसली गंगोल्य से मिल जाय की लेकिन अगर लेकिन अगर यह दोनों ही बंद हैं तो फिर आपको पर्मिशन जो है उत्तरकाशी से मिलेगी और वो पर्मिशन आपको दिलवाएगी ट्रैकिंग कंपनी यह बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्मिशन है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसी लगों से आपको जल्दी से जल्दी निकलना है क्योंकि छोटा मोटा पुथर कभी भी आ सकता है और जो सफर है जिन्दगी का जीवन का वो खतम हो पकता है मुझे उवीद नहीं थी कि मैं पूरा कर पाऊंगा कि दो किलोमेटर का स्ट्रेच लेकिन फाइनली गंगम यह कि आशिरुवात की वज़े से यह मैं पूरा कर पाया और सामने क्या शानदार व्यू है गंगोत्री का अगर केमरे में दिख रहा हो तो गंगोत्री दाम का एरियल व्यू चोकि हम ड्रोन ने उड़ा सकते यह नो ड्रोन जोन है और साथी साथ हमारे फोन में जीरो नेटवर्क हैं वोडा फोन की बजॉलत तो इस राइड में ही टै हो चुका है कि वोडा फोन किसी काम का नहीं रहा और तो मैं आ चुका है कि हमें जीओ में अपने स्विम को स्थानतारित करवा लेना चाहिए अधरवाइस हम मूसली लागों में ऐसे ही नो सिंगनल घूमते रहेंगे नहीं कोई कनेक्शन होगा नहीं क करने का यह एक छोटा सा पार्ट है हमारी गंगोतरी ट्रिप का मेरी पूरी रैड देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जहां मैं जल्दी ही पूरी वीडियो अप्लोड करूंगा तो तब तक के लिए टेक कियर बबाए एंड़ाइड सेफ तो मित्रों कि गंगोतरी में हो रही है बारिश और बादल एक दम चड़ चुके हैं तो इस गार्दांगली की पूरी वीडियो मैंने एक सेपरेट विलोग भी पनाया है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूना